Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने laptop se WhatsApp पर document kaise bheje. अगर आपको कोई document फाइल WhatsApp पर भेजना है laptop से तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। Document में अगर आप photo भेजना चाहते हैं या वीडियो भेजना चाहते हैं तो वो भी आप बहुत ही आसानी से भेज पाएंगे। तो चलिए देखते हैं क्या करना होगा। तो सबसे पहले आपको अपने laptop में वाईफाई कनेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको कोई से भी एक ब्राउज़र ओपन करना है। यहाँ पर देखिए एक सर्च बार है, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ से सर्च कर लीजिए इंटरनेट एक्सप्लोरर। यहाँ देखिए एक इंटरनेट एक्सप्लोरर ब्राउज़र है, ये आपके laptop में ज़रूर से होगा, इसको आप ओपन कर लीजिए। या फिर आप यहाँ पर सर्च कर लीजिए E D J E, E D J E, तो आपको ये ब्राउज़र मिल जाएगा माइक्रोसॉफ्ट एज करके। ये भी आप ओपन कर सकते हैं। मेरे पास क्रोम ब्राउज़र है तो मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको सर्च करना है WhatsApp वेब। आपको WhatsApp वेब ही सर्च करना है, कुछ और मत सर्च कीजिएगा। इसके बाद जो पहला वेबसाइट आ रहा है इसको आप ओपन कर लीजिए। WhatsApp वेब के अंदर आने के बाद आपको इस प्रकार का पेज दिखेगा। अब यहाँ देखिए आपका क्यूआर कोड लोड हो जाएगा। जिस WhatsApp अकाउंट से आप document भेजना चाहते हैं उस WhatsApp को आप यहाँ पर कनेक्ट कर दीजिए। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कनेक्ट कैसे करना है। आपको अपने मोबाइल में आने के बाद WhatsApp को ओपन करना है। मेरे पास WhatsApp बिजनेस है तो कोई बात नहीं, दोनों ही आप लॉगिन कर सकते हैं। अब WhatsApp के अंदर आने के बाद सबसे ऊपर तीन डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ नीचे एक ऑप्शन मिलेगा लिंक डिवाइस, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको फिर से एक ऑप्शन मिलेगा लिंक अ डिवाइस, अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर क्यूआर कोड को आपको स्कैन कर लेना है अपने मोबाइल से। फिर आप देखेंगे कि आपका ये WhatsApp यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा WhatsApp वेब में। तो देखिए मेरा WhatsApp यहाँ पर लॉगिन हो गया है। अब यहाँ से आप जिसको भी document भेजना चाहते हैं उस अकाउंट को पहले सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं माई जियो वाला अकाउंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर सारे चैट्स आ गए हैं इस अकाउंट के। अब यहाँ पर आप जो भी document भेजना चाहते हैं, photo वीडियो भेजना चाहते हैं अगर document में, तो उसको भेजने के लिए क्या करना है, यहाँ देखिए आपको एक प्लस का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर कुछ ऑप्शन निकल कर आ जाएगा। यहाँ देखिए ऑप्शन है photo वीडियो का, कैमरे का, कॉन्टैक्ट का, पोल का, स्टिकर का। आप जो भी भेजना चाहते हो उस पर क्लिक कर दीजिए। तो हमें document भेजना तो यहाँ document पर क्लिक कर देते हैं। Document के जरिए आप photo वीडियो भेज सकते हैं, जिससे आपके photo वीडियो की क्वालिटी नहीं गिरती है। आप इसमें ऐप्स को भी भेज सकते हैं। ओके, तो यहाँ से मैं इस photo को सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपका photo जहाँ पर भी है उसको सिलेक्ट कर लीजिए उस फोल्डर में जाकर। मेरा डेस्कटॉप पर था तो मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको ओपन पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आपका photo आ जाएगा, इसका साइज़ दिखा रहा है दस एम बी। Document में photo वीडियो भेजने का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि आपका जितना साइज़ है photo का वो उतना ही रहेगा, ज़रा से भी गिरावट नहीं आएगी। ओके, अब अगर आप इस document के साथ कोई भी मैसेज भेजना चाहते हैं तो यहाँ पर आप मैसेज लिख सकते हैं। फिलहाल मैं कोई भी मैसेज नहीं लिखूंगा। अगर आप चाहें तो एक से ज़्यादा document एक ही बार में भेज सकते हैं। यहाँ देखिए प्लस का आइकन है, इस पर क्लिक करके आप और भी document अटैच कर सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पर सेंड का आइकन दिखेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका document सेंड होने लग जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर डबल टिक बना हुआ आ चुका है, यानी कि हमारा डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली सेंड हो गया है। अब अगर आप अपने इस अकाउंट को लॉग आउट करना चाहते हैं तो यहाँ देखिए ऊपर एक तीन डॉट है, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा लॉग आउट का, इस पर क्लिक कर दीजिए। फिर से यहाँ पर लॉग आउट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपका अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा, यानी कि अब आपका WhatsApp जो आपने लिंक किया था वो अब यहाँ से हट गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।